हेलो स्टूडेंट्स, DoubtHut चैनल में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे प्रश्नावली 6.3। तो आइए प्रश्न संख्या 1 को पढ़ते हैं। निम्नलिखित संख्याओं के वर्गमूल ज्ञात करने में इकाई अंक की क्या संभावना है। हमें संख्याएं दी हुई हैं, हमें ये बताना है कि इन संख्याओं का वर्गमूल करेंगे तो उसमें इकाई अंक क्या हो सकता है, इकाई अंक के आने की क्या संभावना है। पहली संख्या है 9801। तो इसको करने से पहले ये समझो कि एक का जो वर्ग होता है वो होता है 1। यहाँ से हम कह सकते हैं एक का वर्गमूल क्या होगा, 1। दो का वर्ग होता है 4, 4 का वर्गमूल होगा 2। इसी प्रकार 3 का वर्ग 9, 9 का वर्गमूल 3, 4 का वर्ग 16, 16 का वर्गमूल 4, 10 का वर्ग 100, 100 का वर्गमूल 10। इस क्वेश्चन में बच्चों में ये बताना है कि 9801 का जब वर्गमूल करेंगे तो उसमें इकाई अंक है वो कितना आएगा। तो हमें इसका वर्गमूल निकालना नहीं है, बिना वर्गमूल निकाले हमें ये बताना है कि वर्गमूल में इकाई अंक क्या हो सकता है। तो यहाँ पर देखिए, जब एक का वर्गमूल करते हैं तो हमारे पास आता है 1, यानी कोई संख्या जो 1 पर ख़त्म हो रही है, कोई संख्या जो 1 पर ख़त्म होती है जिसका इकाई का अंक 1 है, उसका जब वर्गमूल करते हैं तो उसमें इकाई अंक कितना आता है, 1। इसी प्रकार हमारे पास संख्या 81, इस संख्या में इकाई का अंक कितना है, 1। इसका जब वर्गमूल किया हमने तो कितना आया, 9। जब भी हम किसी संख्या का वर्गमूल करेंगे तो उसमें जो इकाई अंक आएगा वो आएगा 0 से लेकर के 9 तक। तो यहाँ पर जो 9801 संख्या है इसमें इकाई का अंक कितना है, 1। जब इसका वर्गमूल करेंगे हम तो वर्गमूल करने के बाद जो संख्या आएगी उसमें इकाई का अंक कितना आएगा, या तो 1 आएगा या 9 आएगा, 1 या 9। यहाँ पर लिख देंगे 9801 के वर्गमूल में इकाई अंक की संभावना।
एक या नौ, क्योंकि जो संख्या एक पर ख़त्म हो रही है उस संख्या का वर्गमूल में या तो एक आता है या नौ आता है। अगला पार्ट करते हैं निन्यानवे हज़ार आठ सौ छप्पन। इस संख्या का वर्गमूल करेंगे तो उसमें इकाई अंक क्या आएगा। अब देखिए यहाँ पर इकाई अंक कितना है, छः। इस संख्या में इकाई का अंक छः, हमें इकाई अंक को देखना है। ऐसी संख्या देखिए जिसका इकाई का अंक कितना है, छः। ये संख्या है, इसका वर्गमूल किया हमने तो कितना आया, चार। फिर यहाँ पर छत्तीस है, यहाँ पर भी इकाई का अंक छः है, उसका वर्गमूल करने पर कितना आया, छः। तो ये दो संख्याएं ऐसी हैं जिनमें इकाई का अंक छः है और वर्गमूल करने पर क्या आएगा, चार या छः। तो निन्यानवे हज़ार आठ सौ छप्पन के वर्गमूल में इकाई अंक की संभावना होगी चार या छः आने की, या तो चार आएगा या छः आएगा। तीसरा पार्ट करते हैं नौ लाख अट्ठानवे हज़ार एक। अब इस संख्या में भी इकाई का अंक कितना है, एक। हमने ऊपर किया था पहले पार्ट में ही कि जिस संख्या में इकाई का अंक एक है उस संख्या के वर्गमूल में इकाई का अंक या तो एक होगा या नौ होगा। तो यहाँ पर भी लिख देंगे कि वर्गमूल में इकाई अंक एक या नौ आएगा। छः करोड़ सत्तावन लाख छियासठ हज़ार पच्चीस, इस संख्या के वर्गमूल में इकाई अंक आने की क्या संभावना है, हमें ये बताना है। तो देखो बच्चों, यहाँ पर भी इकाई का जो अंक है वो कितना है, पाँच। अब यहाँ पर देखिए इन संख्याओं में किसमें इकाई का अंक पाँच है, पच्चीस में। पच्चीस में इकाई अंक पाँच है, उसका वर्गमूल किया तो हमने कितना आया, पाँच। इसके अलावा किसी भी संख्या में इकाई अंक पाँच नहीं है। तो जिस संख्या में इकाई अंक पाँच है उसका वर्गमूल करेंगे तो भी इकाई अंक कितना आएगा, पाँच। तो यहाँ लिख देंगे कि वर्गमूल में इकाई अंक की संभावना पाँच। तो इस तरह से आप किसी भी संख्या के वर्गमूल में इकाई अंक को पता कर सकते हैं। आपने इसको ध्यान में रखना है कि जिस संख्या में इकाई का अंक एक है उसके वर्गमूल में इकाई अंक एक होगा या नौ होगा। जिस संख्या में इकाई अंक चार है उसके वर्गमूल में इकाई अंक कितना आएगा, दो या आठ। जिस संख्या में इकाई अंक नौ है उस संख्या के वर्गमूल में इकाई अंक कितना होगा, तीन या सात। इसी प्रकार जिस संख्या में इकाई अंक छः है उस संख्या के वर्गमूल में इकाई अंक आएगा चार या छः। इसी प्रकार जिस संख्या में इकाई अंक पाँच है उसके वर्गमूल में इकाई अंक आएगा पाँच।